हेलो फ्रेंट्स गर्मिया शुरू हो गई है और गर्मियों में हमें ठंडी ठंडी जितनी वराइटिस की चीजें या ड्रिंक्स मिलें उतना हमारे इस मौसम के लिए हेल्पफुल है तो आज मैं अपनों के ले लेकर आई हूँ मैंगो फ्रूटी की रेसिपी जो की बहुत यमियो टेस्टी बनेगी और इसका टेस्ट विल्कुल बाजार जैसा होगा और फ्रूटी के नाम से ही आपके बच्चों के चेहरे पे जो खुशी आजाएगी उसकी बात ही अलग है तो चलिए हम मैंगो फ्रूटी बनाना स्टार्ट करते हैं और हमेशा की तरह है मेरे अगर वीडियो आपको पसंद आते हैं तो आप इसको लाइक शेयर कीजिएगा कमेंट करके बिताईगा की रेसिपी आपको कैसी लगी और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं मैंगो फ्रूटी बनाना स्टार्ट करते हैं तो मैंगो फ्रूटी बनाने के लिए मैंने यहां पर लिए हैं दो पकिवे आम देख सकते हैं आप यह साइज में थोड़े से बढ़े हैं और यह कच्छा आम लिया है जो कि छोटा है हमको यही रेश्यू रखना है क्योंकि अगर हम छोटा आम बढ़ा लेंगे तो क्या होगा कि हमारा फूटी जो है बहुत खटा हो जाएगा और उसके लिए हमें चीनी की कॉंटिटी और बढ़ानी पड़ेगी तो हम छोटा सा ही लेंगे और फिर भी हम चीनी हमने हाँ पर एक कप लिया है लेकिन हम डिपेंड करता है कि हमारे आम कितने मीठे हैं उसके हिसाब से ची निकाल लेंगे तो देखे हम दोनों आमों के पल्प अच्छे से निकाल लेंगे और पल्प निकालने के बाद हम यह देखे अच्छे से मैंने सभी आम का पल्प निकाल लिया है अब हमें कूकर लेंगे और सभी आम के पल्प को जो हमने निकाला था वह इसमें डाल देंगे और साथ ही हम इसमें एककप पानी डालेंगे और इसको हम बंद करके तीन से चार विसिल आने तर पका लेंगे तो जब तक हमारा देखिए, यहाँ पर कुकर में विसिल आता है तब तक मैंने दूसरी साइट पर एक बरतन लिया है और उसमें मैंने अपनी चीनी को डाल दिया है और साथ ही एक कप चीनी में मैंने दो कप पाने एड़ किया है अब हम इस चीनी की हमको चाशनी नहीं बनानी है हम इसको चलाते हुए सिर्फ चीनी मैल्ट होने तक पकाएंगे जब हमारी चीनी घुल जाएगी तो हम गैस का इस्टोप बंद कर देंगे और ये प्रोसेस होने में दो से धाई या तीन मिनिट तक लगेगा देखिए हमारी चीनी अच्छे से खुल गई है अब हम गैस को बंद कर देंगे और सुगर सिरप को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और इधार हम देखते हैं कि हमारे कुकर में चौथी सीटी भी लग गई है इसका भी हमlect बनकर देंगे और यहां भी हम kookar को पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब हमरा kookar अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम इसको कaneyगी तो देखे kookar अच्छे से ठंडा हो गया, यह pulp भी अच्छे से ठंडा हो गया है अब हम इसको क्या करेंगे? क्रश करेंगे, इसको बारीक पीसना है उसके लिए मैं इस पल्प को एक ग्रैंडिंग जार में डाल दूँगी और उसके बाद हम इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे और पीसने से पहले मैंने इसमें थोड़ा सा आइस क्यूब भी डाला है यह अप्शनल है यदि आप चाहें तो ना डाले लेकिन इसके बाद आप इसमें आइस क्यूब बिल्कुल ना डाले तो यह हमारा पल्प रेड़ी है अब हम इसको स्ट्रेन कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी आम के पाटिकल्स ना रह जाएं नहीं तो हमारी फूर्टी का टेस्ट बिगड़ जाएगा तो देखे मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसकी जो बहुत ठीक है अभी और अब हम इसमें अपना शुगर शिरफ मिलाना स्टार्ट करेंगे तो पहले मैं इसमें हाफ शुगर शिरफ मिला देती हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखे अभी भी यह बहुत गाढ़ा लग रहा है तो अब हम इसमें थोड़ा सा शुगर शिरफ और मिला लेंगे और अब हम पहले यहाँ पर हम इसको टेस्ट करेंगे ऐसा ना हो कि हमारा जो फूर्टी है वो ज्यादा मीठा हो जाए तो हम इसको टेस्ट करेंगे और अगर रिक्वरेमेंट हुई तो हम इसमें और सुगर शिरफ मिलाएंगे तो मैंने इसको टेस्ट कर लिया है और अभी हमारा यह जो फूर्टी है वो थोड़ा सा खटा है तो जो मेरा बच्चा हुआ शुगर सिरब था वो भी मैं इसमें एड़ कर दूंगे और उसके बाद से इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और देखेंगे कि थोड़ा से इसमें और पानी जाएगा तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें पानी भी एड़ कर लेंगे देखें अभी से यह कितना प्यारा लग रहा है हमारा रोटी तो मैं इसमें थोड़ा सा और पानी डाल लेती हूँ और बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी बनाएंगे जैसे कि हमको बाजार में मिलती है देखें यह ना बहुत ज़्यादा गाड़ी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है एकड़म पॉफेक कंसिस्टेंसी है और आपको भी ऐसा ही रखना है तो देखें यह तयार हो गया है और अब हम क्या करेंगे कि इसको सर्फ करने से पहले इसको फ्रिज में रखेंगे तो इसको मैं दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी यहाँ पर आप आइस बिल्कुल ना डालें आइस अगर आप डालते हैं तो मेल्ट होके जब पानी बनेगा तो हमारा जो टेस्ट है मैंगो फ्रूटी का वो चेंज हो जाएगा तो यहाँ पर बिल्कुल भी रेडी करने के बाद इसमें इसको ठंडा करने के लिए आप आइस क्यूप्स ना डालें इसको दो घंटे के लिए फ्रीज में रखें ठंडा करें और उसके बाद सर्व करें तो देखे फ्रेंट्स दो घंटे हो गाए हैं और हमारी फ्रूटी अच्छे से ठंडी हो गई है तो चलिए अब हम इसको फटा-फट से सर्फ कर लेते हैं वाव देखिए एकदम बाजार जैसी हमारी मैंगो फ्रूटी बनकर तयार है तो लिजे फ्रेंट बनाईए और इंजोई कीजे मेरे साथ ये मैंगो फ्रूटी और जरूर मुझे कमेंट करके बताईए ये रेसिपी आपको कैसी लगी तो चलिए फ्रेंट एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी